दोस्तों आज के हमारी इस हेलफौल वीडियो में सबी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है तो मैं इस वीडियो की मात्यम से आपको बताने वाला हूं कि जिनके पास छोटा सेटप है जिन्होंने अभी कार्म सुनू ही किया है उनके पास मिक्सर बगएरा नहीं है तो बिना वाइस है तो आप अच्छे से लिए नहीं आएगी लेकिन आपका प्रोग्राम आसानी से हो सकता है और आपको कोई भी द्रग्राम आगा नहीं आगी तो मैं वीडियो के मात्रम से आपको बताने वाला हूं कि जो आप सेट आप दिख रहे हैं आपके पास दो स्पीकर हैं औ तो इसमें एक सेटेंग की जरूट है विडियो पर बताने वाला हूं। तो व्ह रखते हमारी क्या है चैहां लगातों हैं तो जो हमारा बेस और ट्रेवल जो हमारा बेस ओर ड्रेवल होता है यह हमारे लिए बहुत ही में होता है इसका हमें धियान रखना पड़ता है कि जब हम मिक्सन नहीं लगाते हैं तो हमें बीस और ट्रेविल को कैसे सेट करना है ताकि हमारे जो बूकल वाले माईक हैं बूकल वाले भी जहां पर लगाए हुए हैं बूकल वाले माईक तो उनकी आवाज भी अच्छी आए है थो इसके लिए मैं आपको setting सेटिंग बताने वाला हूं किस तरह से आपको setting रखनी है तो यह हमारा थो नहीं है हमारा DV 24 प्लग बूकल जो चाभा है तो यह हमने इक अक रिवर समय लगा चैनल पर बताता हूं नहीं आपको चैनल पर बता ध्यों ऑदिल्स मप करके और यह आप सिंगिंग के लिए या कोई भी प्रोग्राम आपको चल रहा है उसके लिए यह सेटिंग करके वह चला सकते हैं तो इसमें आप देखेंगे सबसे पहले हमें जो प्रॉब्लम है कहां पर है सबसे पहले हमें बेस को देखना है कि जो हमारा बेस है ढूरा का बे कोई भी इस चीज को समझ नहीं पाएगा और आपका काम चलता रहेगा तो कहीं अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है डूलक बगएरा की तो डूलक में बेस जब अच्छे से नहीं आ रहा है आपके बार-बार कुछ लोग तो क्या करते हैं मिकसर भी लगाए हुए तब भी वह बेस सेट नहीं कर पाते हैं तो उसका एक रीजन होता है कि बेस हमारा जो है वो कैसे सेट होगा तो कहीं ये कमी जहां पर हमारी रह जाती है वो हमारी कमी कहां रहा जाती है एमपली से आप मिकसर भी लगाए हुए तब भी आप बेस अच्छे से सेट नहीं कर पा रहा हैं तो वो पूरी जो कमी हमारी होती है वो हमारी एमपली से होती है तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ाएगा तो जो हमारा बेस है इस बेस को हम देखेंगे बेस की बॉल्यूम को बेस का बॉल्यूम हमको कहां पे रखना है तो बेस का बॉलियूम जो हमारा है यह हमारा बेस का बॉलियूम है एमपली का तो आपको जैसे माली जिए जनरली जब मिकसर लगाते हैं तो आप इसको फोर पे रखते हैं और मिकसर से बेस दे देते हैं तो यहां जब हम फोर पे रखते हैं तो यहां पे जो हमारा है यह मिकस प्रॉब्लम होगी कहां पूरी वीडियो को आपको देखना है कहीं भी आपको वीडियो इसके नहीं करना है तो उसके लिए मैं आपको सेटेक मताता हूँ ठूलक की आवाज आपका ब्रॉब्लम होगी कहां यह ब्रॉब्लम होगी कहां और प्रॉब्लम होगी कि यह बिस जाएगा तो सभी माईकों में जाएगा जो बोकल के माइक भी है क्योंकि इसमें कोई मिकसर नहीं लगा है तो आप अलग-अलग उसको सेट नहीं कर सकते तब आपको प्रब्लम है कि यह बेस सभी माइकों में जाने लएगा तो यहां से हम इसको फिर क्या करेंगे ट्रेवल देना है हमको तो यहां से हम ट्रेवल देंगे और ढूलक की जो चांटी है हमारी चांटी भी यहां से इसको बेश देंगे तो चांटी भी हमारी मौटी होने लगेगी तो यहां से हम फिर travel को बढ़ाते हैं और travel को बढ़ाते जाएंगे जितना में हमारी चांटी ठीक आ रही है और सभी गानेवालों की आवाज भी ठीक से आ रही है तो यहां हम इस तरह से इसको setting को रख सकते हैं अगर गानेवाले बोल रहे हैं कि थोड़ी पतली आवाज करो त तो आप यहां से मशीन से बढ़ाएंगे और जो mixer वाले हैं जो mixer भी लगाते हैं तो कभी-कभी mixer से अच्छे से से नहीं हो पाता है तो उसका रीजन किसी-किसी mixer में और amplifier में यह difference होता है कि किसी का फोड़ करने पर वहां से mixer से बहुत अच्छा आ जाता है लेकिन नहीं आता इसको बढ़ा के और यहां से उसको सेट कर सकते हैं कि मिकसर से कितना भी करोगा मसीन से बेस कम है तो आप अच्छा बेस सेट नहीं कर पाएंगे तो इसलिए आपको इस चीज का धिहां रखना है कि हमको अगर बेस अच्छी से नहीं बन रहा है और सामने वाला जो बजाने वाला है वह संतोष्ट नहीं हो रहा है तो समझ लीजे कि आपने अच्छे से मिक्सर से भी कर दिया है तब भी नहीं हो रहा है तो आप यहां से इसको फिर बढ़ाएंगे मसीन से तब आपका बेस बन जाएगा तो बहुती सांदार फिर पर आपका आने लगेगा लेकिन यह व बढ़ाना पड़े तो इसको ट्रैविल को जादा भी बढ़ा देंगे तो इस तरह से इसको करके और हम बहुत ही सांदार धूलक की चांटी धूलक का बेस और गाने वालों की आवाज को मैनेज कर सकते हैं हाँ यह जरूर है कि मिक्सर एक चीज अलग है मिक्सर की क्वालिट को अलग होती है लेकिन जिन भाई के पास यह नहीं है तो इस से ही काम चलाना है तो इससे बहुत हमारी जो यह वह आ रही सकती है तो पीडियोनारिओं सुनेंगी कि किस टाइप से हमारी आवाज आ रही देखिए मैंने माइक बन में उसको लगा रखा है तो माइक बन में लगाने के बाद अब हम देखते हैं कि हमारी जो टेस्टिंग है वो कैसी हो हाँ और एक चीज आपको ध्यान रखना है जो माश्टर वोल्यम है हमारा माश्टर वोल्यम को भी आपको सिक्स तक खोलना पड़ सकता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यहां पर खोल सकते हैं सक्स तक भी जा सकते हो किसी किसी एंपली फार में सेवन तक भी पहुंच जाते हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमारी आवाज क्वाल्टी से मालूम चल जाता है कि आवाज क्वाल्टी हमारी किस तरह से आ रही है और आवाज आपकी फट रही है कोई प्रॉब्लम हो रही तो समझ लीजिए कि आपको कुछ नहीं बगड़ेगा वाज फट की आ रही है तो समझ लीजिए कि आपको कुछ नकुछ नुकसान होने वाला है तो चलते हैं इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं मैंने दो इस पीकर लगाए हुए हैं तो यहाँ पर आप अलो अधिक पास में ही लगे हुए हैं इस पीकर अलवे हमने आपको सुनाई दे जो इसका जो आउट लगाया है वह वहां थैक तो आपको डिया है तो आपको इसका यूजिक करना है आपस बन केलावा इस इसमें जैसे जो Roland का DC 40 होता है तो DC 40 में आगे लगाते है माइक में पीछे भी लग जाता है लेकिन उसमें आगे best quality रहती है लेकिन इसमें आगे इसका use नहीं कर सकते क्योंकि यहां से इसका signal जो है वो match नहीं करता है यहां से आप quality अच्छी नहीं मिल पाएगी इसलिए आपको इसको औकस बन या लाइन इन में ही लगाना पड़ेगा तभी इसकी क्वालटी आपको मिलेगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक कि लिए गुड़ बाए जिन भाई ने भी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब जरू करिए अधि या आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें थैंक यू